Hello friends, welcome to my youtube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत करते हैं। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो आप लोगों के जो कल का Result आया हुआ है kanpuruniversity csjmu का, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। कुछ चीज़ें इसमें हैं जो आप लोगों के लिए बात करने लायक हैं और कई छात्र इस Result से, आने वाले Result से बहुत परेशान हैं और कुछ लोग, कुछ लोगों का Result तो सही आया हुआ है। तो आज हम बात करेंगे इसमें जो कुछ छात्र परेशान हैं उनकी समस्या को देखते हुए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो उन लोगों का बहुत ही ज़्यादा डाउट है और बहुत ही ज़्यादा वो लोग परेशान हो रहे हैं क्योंकि आज कुछ डेट ही है, उनका परेशान होना भी जायज़ ही है। तो यूनिवर्सिटी ने कुछ काम ही ऐसे किए हुए हैं कि इसमें यूनिवर्सिटी को ऐसा नहीं करना चाहिए था जैसा यूनिवर्सिटी ने किया हुआ है, तो ऐसा यूनिवर्सिटी को नहीं करना चाहिए था। यही सब बातों की जानकारी मैं आज इस वीडियो में दूंगा आप लोगों को। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम आप लोगों की लगातार इसी प्रकार के वीडियो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को लगातार पहुंचाते रहते हैं। Telegram channel से जुड़ने के लिए हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगी, वहां से Telegram channel पर भी जुड़ सकते हैं। वहां पर भी मैं आप लोगों को कई सारी इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। तो चलिए आज बात करते हैं हम जो kanpuruniversity ने कल हमारे लोगों का Result Result जारी किया है। खासकर जो एट सेमेस्टर वाले हैं वो छात्र कई सारे बहुत परेशान हैं और एट सेमेस्टर के बाद जो हैं और भी कई छात्र परेशान हैं। और यूनिवर्सिटी ने जो Result जारी किया है वो private college वाले छात्रों का Result जारी नहीं किया है। मैंने देखा हुआ है कि जो सरकारी कॉलेज थे, जो csjmu से एडेड जो सरकारी कॉलेज हैं उनका Result जारी कर दिया गया है, बट private college के छात्रों का Result अभी तक जारी नहीं किया है। उसमें अभी तक Result not found ही लिख कर आ रहा है, ठीक है। तो अब ये कैसे सही होगा Result, इस पे भी हम चर्चा करेंगे और स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए, ये सारी प्रोसेस है जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ और पूरी तरीका इसमें बताऊंगा। और छात्र इसलिए भी परेशान हैं क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता होगा आज इकतीस तारीख है और आज ही ए जी टी ए भर्ती का जो नोटिफिकेशन है उसकी लास्ट डेट आज ही है। और टेक्नीशियल टेक्निकल असिस्टेंट की जो भर्ती होने वाली है यूपी में ए जी टी ए की, तो उस भर्ती का आज लास्ट डे है और लास्ट डेट की वजह से छात्र बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और private college के छात्रों को भी लगता है कि उन उन लोगों को भी इसमें फॉर्म डालना चाहिए। और ये बात भी सही है कि यूनिवर्सिटी को इस प्रकार के काम नहीं करने चाहिए कि आधे लोगों को Result आप लोगों ने रिलीज़ कर दिया है और आधे जो प्राइवेट वाले बचे हुए हैं उन लोगों का Result नहीं आया है। तो ये तो यूनिवर्सिटी की मनमानी की तरीके से हो गया। और ये Result जारी क्यों नहीं किया गया, इस पर भी बात करेंगे। तो ये Result आप लोगों का जो है यूनिवर्सिटी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, यूनिवर्सिटी को वैसे आप लोगों को करना चाहिए था। और कल जो Result आया हुआ था उस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ था पूर्णतः, आप लोग देख सकते हैं। तो ये आप लोगों का वीडियो मिल जाएगा हमारे वहाँ से। इसमें आप लोगों का फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और एट सेमेस्टर जिन लोगों का आ चुका है वो लोग यहाँ से इस वीडियो पर क्लिक करेंगे तो चेक आप लोग कर सकते हैं जाकर, पूरी स्टेप इसमें वीडियो में बताई गई है, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है।
इसके बाद हम बात करें कि अब एट सेमेस्टर वालों की जैसे यहाँ पर जाते हैं तो पूरा प्रोसेस करने के बाद, सेशन पूरा भरने के बाद course type, exam type and course, year, semester और रोल नंबर। ईयर सेमेस्टर जब आप भरते हैं तो एट का आप लोगों के पास ऑप्शन तो आता है बट आप लोगों का Result नहीं खुल रहा है, तो इसमें Result not found लिख कर आता है, जिससे छात्र बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर भी जाकर दो तीन बार चेक किया गया है, लेकिन वहाँ पर भी ऐसा नोटिस नहीं डाला है कि प्राइवेट छात्रों के लिए क्यों नहीं, क्यों ऐसा किया गया कि उसमें बदलाव ना करके और सभी छात्रों का Result ना डाल करके सिर्फ सरकारी जो कॉलेज हैं उनका Result डाला गया है। तो यहाँ पर भी कुछ नोटिस हमें देखने के लिए नहीं मिला है। और देखिए यहाँ पर जैसा मैंने बताया हुआ है, देखिए सिलेक्ट करने के लिए फिफ्थ सेमेस्टर, सेवन सेमेस्टर और एट्थ सेमेस्टर सभी आ रहे हैं, बट एट सेमेस्टर का Result नहीं खुल रहा है प्राइवेट वाले छात्रों का, ठीक है। और जो फर्स्ट और थर्ड की बात कर रहा हूँ मैं, थर्ड और फर्स्ट वाले जो हैं वो लोग भी बहुत परेशान हैं। तो एन ई पी जो सेमेस्टर एग्जामिनेशन Result है उस उसमें आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे, वहाँ से आप लोगों का Result खुलता है फर्स्ट और थर्ड वालों का, ठीक है। इसके बाद एट सेमेस्टर वालों, फर्स्ट और थर्ड वालों के लिए मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है। इस वीडियो पर जब आप जाएंगे हमारे चैनल पर देखेंगे जाके, तो वहाँ पर आप लोगों को इसमें पूरा सॉल्यूशन दिया गया है, कैसे देखते हैं और कैसे क्या करते हैं, सब आप लोग जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करने वाले हैं हम एट सेमेस्टर वालों के छात्रों की। एट सेमेस्टर वाले जो छात्र हैं वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। तो स्टूडेंट्स को अब क्या करना चाहिए? आप लोगों की भर्ती की भी आज लास्ट डेट है। अगर भर्ती की डेट बढ़ जाती है तो, तो चलो कोई बात नहीं, अगर नहीं बढ़ती है तो फिर आप लोग इससे फॉर्म डालने से वंचित रह जाएंगे। तो इसमें आप लोगों को सॉल्यूशन यही रहेगा कि अपने अपने कॉलेज से संपर्क करिए, अपने डीन और प्राचार्य लोगों से कहिए कि यूनिवर्सिटी ने ऐसा क्यों किया है, यूनिवर्सिटी से फ़ोन करें या जैसे भी हो सके बात करें, बातचीत करके अपना भी Result आज आप लोग जल्दी से जल्दी अपना रिलीज करवा सकते हैं। तो इसमें आप लोगों को सहयोग करना होगा। सभी छात्र इकट्ठे होकर जितने भी प्राइवेट छात्र हैं सभी लोग अपने कॉलेज में जाएं और अपने कॉलेज के डीन और प्राचार्यों से संपर्क करें, जिससे वो यूनिवर्सिटी में बात करेंगे और यूनिवर्सिटी में बात करने के बाद एप्लीकेशन वगैरह जो कुछ भी हो उनकी प्रोसेस जो रहती होगी वो अपनी करेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, आप लोगों का Result जल्दी से जल्दी आने की संभावना रहेगी और आप लोग ए जी टी ए की भर्ती के लिए पूर्णतः आप लोग फॉर्म डाल सकते हैं, जिससे कि आप लोगों का क्या होगा, इस बार ए जी टी ए की भर्ती बहुत ही ज़्यादा आई हुई है, तीन हज़ार चार सौ छियालीस पद आए हुए हैं। तो भर्ती सभी लोगों का फॉर्म डालना भी जायज़ है और छात्र परेशान ना हो। अगर आप लोग अगर ये तरीका अपनाते हैं आज जा कर के कॉलेज में, तो आप लोगों का हो सकता है Result आज शाम तक आ जाए, जिससे आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। आज शाम तक भी अगर आप लोगों का Result आ जाएगा तो आप लोग फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो सभी छात्र यही करते करें तो हमारी समझ से बहुत ही ज़्यादा इसका आप लोगों को फ़ायदा हो जाएगा कि आप लोग ए जी टी ए में फार्म डाल सकते हैं, ठीक है।
तो यही था पूरा तरीका मेरा। और बात बाकी आप लोगों का, आप लोग अगर सहयोग करेंगे तो आप लोगों का Result आ जाएगा। अगर यूनिवर्सिटी नहीं आ, नहीं करती है Result तो दो चार दिन में तो आप लोगों का आ जाएगा। आज भी आ सकता है या फिर एक दो दिन लग भी सकते हैं कि क्यों नहीं आया। और आया इसलिए नहीं है क्योंकि कुछ जो private college हैं, मैंने बात की हुई थी, कई छात्रों के फ़ोन भी आए हुए थे, तो उन्होंने बताया है कि उनके यहाँ अभी फॉर्म सबमिट नहीं हो पाए हैं। फाइलें जो होती हैं एट सेमेस्टर की, लास्ट सेमेस्टर की, उसमें फाइलें या फिर जो पूरी प्रोसेस होती है एट सेमेस्टर की वो अभी कंप्लीट नहीं हो पाई थी, इसलिए कुछ प्राइवेट कॉलेजों की वजह से पूरे प्राइवेट कॉलेजों का Result रोक दिया गया है। तो आप लोग अगर ये प्रोसेस अपनाते हैं तो इसमें आप लोगों को ही फ़ायदा होगा, आप लोग ए जी टी ए भर्ती के लिए एग्ज़ाम दे पाएंगे। बात बाकी अगर आप लोगों को वीडियो मेरा पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये वीडियो सभी छात्रों के पास जरूर भेजिए और सभी छात्र एकजुट होकर के अपने कॉलेजों में बात करें और वहाँ पर एप्लीकेशन दें और जल्द से जल्द अपने प्राचार्य या डीन से संपर्क करवा के आप लोग ऐसा कर सकते हैं कि आप लोग अपना Result आज रिलीज करवा सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग जल्दी से जल्दी बने रहिए और ये वीडियो को जितना हो सके जल्दी से जल्दी आप लोग अपने दोस्तों के साथ ज़रूर भेज दीजिए, जिससे सभी लोग एकत्रित होकर जाएंगे तो जल्दा जल्दी से इफेक्ट पड़ेगा। तो वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिए और लगातार मैं आप लोगों को ऐसी इन्फॉर्मेशन लगातार देता रहूँगा। Result जैसे ही आप लोगों का जारी होगा तो आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो चैनल पर जुड़ने के लिए धन्यवाद। और अगर हमारे Telegram channel से जुड़ना चाहते हैं उसकी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।